Hello friends, आप एक एंड्रॉयड यूज़र हो तो आज की वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप एंड्रॉयड फ़ोन के जो slow एंड हैंग होने का जो problem है आप कैसे उस problem को सॉल्व कर सकते हो। फ्रेंड्स, हम लोग जब शॉप से कोई भी फ़ोन खरीदते हैं तब हम उस फ़ोन में जो भी परफॉर्मेंस पाते हैं बहुत ही बेटर पाते हैं, लेकिन 1 साल 2 साल 6 महीने के बाद हमारा वही phone slow हो जाता है एंड कभी कभी हैंग भी करता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको दो मेथड बताने वाला हूँ। मैं 100% आपको दावा करती हूँ इस मेथड को आप फॉलो करते हो तो आपके फ़ोन में slow एंड हैंग होने का जो problem है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आपको पहले ही बता दूँ, आपको सेटिंग पर जाके कोई भी छेड़खानी करने का ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली आ जाना है प्ले स्टोर पर। उसके बाद फ्रेंड्स आपको करना है 3 लाइन पर क्लिक। उसके बाद फ्रेंड्स आपको करना है माई ऐप्स एंड गेम्स पर क्लिक। उसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपली आ जाना है लाइब्रेरी पर। देखिए फ्रेंड्स, मैं जिस डेट पर इस फ़ोन को ख़रीदा था उस डेट से लेकर अभी का जो डेट चल रहा है उस डेट तक मैं जो भी कोई ऐप को मेरे फ़ोन में इंस्टॉल किया था उसके बाद अनइंस्टॉल कर दिया था, वो सारे ऐप वहाँ पर से अनइंस्टॉल हो गया, लेकिन यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मौजूद है, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपको सिंपली करना है कट पर क्लिक। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर से आपको रिमूव करने के लिए बोल रहा है, आपको करना है ओके पर क्लिक। देखिए फ्रेंड्स रिमूविंग हो रहा है। इसी तरह से फ्रेंड्स हर एक ऐप को लाइब्रेरी से रिमूविंग करना है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स फिर से कट पर क्लिक, उसके बाद ओके पर क्लिक। इसी तरह से फ्रेंड्स हर एक ऐप को आपके लाइब्रेरी से रिमूविंग करना है। फ्रेंड्स आप जब खुद ही इस सारे ऐप को आपके लाइब्रेरी से रिमूविंग कर दोगे, फ़ोन चलाने के बाद आप खुद ही बोलोगे वाओ, ये 100% वर्किंग मेथड है। फ्रेंड्स ये सारे ऐप को लाइब्रेरी से रिमूविंग करने के बाद आपको जो करना है, आपको सिंपली आ जाना है बैक। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सर्च करना है ऑल इन वन टूल, ठीक है फ्रेंड्स। मैं सर्च कर देता हूँ। फ्रेंड्स इस ऐप को आपको सिंपली कर लेना है इंस्टॉल। मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा था, मैं कर लेता हूँ इसको ओपन। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको करना है येस I agree पर क्लिक, ठीक है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो यहाँ पर रैम, CPU, रोम का ऑप्शन है। फ्रेंड्स आप जब आपके फ़ोन में नेट या कुछ भी आप देख रहे हो, फ़ोन में कुछ भी वर्क कर रहे हो, आप महसूस कर रहे हो आपके फ़ोन थोड़ा slow हो रहा है, सिंपली फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आ जाना है, आपको रैम पर एक बार क्लिक करना है, उसको एक बार बूस्ट कर लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स आपको CPU पर जाना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर स्कैनिंग हो रहा है देखिए। उसके बाद आपको करना है कूल डाउन पर क्लिक। आपके फ़ोन में CPU का जो भी परफॉर्मेंस है ये ऐप उसको और भी बेटर कर देगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद आपको बूस्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर एक बार बूस्ट कर देना है।
ठीक है फ्रेंड्स, आप इस 3 स्टेप को फॉलो करते हो तो सिंपली आपका phone का जो भी कोई परफॉर्मेंस है वो और भी बेटर हो जाएगा एंड आपके phone में जो भी कोई slow एंड हैंग होने का problem है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मेथड का पहले यूज़ कीजिए, उसके बाद मेरे वीडियो को अच्छा लगा तो ज़रूर से एक लाइक कीजिए और ऐसे डेली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से Subscribe कीजिए। तो चलिए गुड बाय।